हेलो my dear student, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel September Shilpi classes में। और स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रदूषण चैप्टर। ये आपका क्लास सिक्स का चैप्टर है और चैप्टर नंबर फिफ्थ है प्रदूषण। तो स्वस्थ रहने के लिए हमें शुद्ध जल, शुद्ध वायु, स्वच्छ आवास, स्वच्छ भोजन की आवश्यकता होती है। कभी कभी लोग अपने घर का कूड़ा करकट उचित स्थान पर ना फेंक कर आसपास फेंक देते हैं। मरे हुए पशुओं को भी खुले मैदान या जलाशय में डाल देते हैं। इन सड़ते जानवरों की लाशों और कूड़ा करकट से निकलने वाली दुर्गंध वातावरण में मिलकर उसे क्या कर देती है? दूषित कर देती है। घर व कारखानों से निकलने वाला गंदा जल जल नदियों नदियाँ तालाबों से मिलकर जल को दूषित कर देती हैं। इस प्रकार वाहनों की तेज़ ध्वनि, उनसे निकली विषैली गैसें भी वातावरण को दूषित कर देती हैं। प्रदूषण फैलाने के कारण क्या है? तो जल, वायु, पर्वत, पठार, मैदान, खनिज, वन, जीव जंतु प्रकृति द्वारा क्या है? प्रदत्त है। वातावरण में यह संतुलित मात्रा में होते हैं। प्रकृति के संतुलन में मानव द्वारा परिवर्तन करना ही क्या कहलाता है? प्रदूषण। तो प्रकृति का जो संतुलन होता है उसमें मानव द्वारा परिवर्तन करना, चेंज करना ही प्रदूषण कहलाता है। प्रदूषण के कारण सभी जीवधारियों का जीवन संकट में पड़ सकता है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि पर्यावरण प्रदूषण के कारण ही गिद्ध जाति के पक्षी हमारे देश से विलुप्त हो गए हैं और गिद्ध मरे हुए जानवरों को खाकर पर्यावरण को स्वच्छ रखने में हमारी मदद करते हैं। देखिए, नदियाँ हैं, तालाबों में नहाने, कपड़ा धोने, जानवरों को नहलाने से जल क्या हो रहा है? दूषित हो रहा है। तो प्रदूषण के प्रकार हैं जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण। देखिए, प्रदूषण कई प्रकार के होते हैं, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण। तो जल प्रदूषण तो आपने लोगों, आप लोगों को नदी, तालाब, हैंडपम्प, कुएँ स्नान करते और कपड़ा धोते हुए देखा होगा। क्या आपने कभी सोचा है कि कुओं और हैंडपम्प पर स्नान करना और कपड़ा धोने के बाद या गंदा उसी या गंदा उसी के आसपास एकत्र होता रहता है, फिर यही गंदा जल भूमि में रिस रिस कर कुआँ, हैंडपम्प के जल स्रोत तक पहुँच कर उसे दूषित करता है। इसी प्रकार लोगों द्वारा तालाबों, झीलों, नदियों में साबुन लगाकर नहाना, कपड़ा धोना, पशुओं को नहलाना, मृतक पशुओं की लाशें फेंकना, गंदे नाले का पानी गिराना, जलाशयों के किनारे शौच करना, कूड़ा करकट फेंकने से जल दूषित हो जाता है। ऐसे दूषित जल को पीने से अनेक प्रकार के रोग हो जाते हैं, जैसे टाइफाइड है, पीलिया है, हैजा है, डायरिया है और पेचिश है।
स्वच्छ जल का महत्व क्या है? तो सभी जीवों के जीवित रहने के लिए जल बहुत ज़रूरी है। हमारे शरीर में जो विभिन्न प्रकार की क्रियाएँ होती हैं उनको सुचारू रूप से चलाने के लिए स्वच्छ जल की आवश्यकता होती है। हमारे शरीर में कोई भी क्रिया हो रही है तो सबसे ज़रूरी होती है वाटर। वाटर बहुत ज़रूरी होता है, पानी बहुत ज़रूरी होता है अगर हमें अपने शरीर की सारी क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाना है। उदाहरण के लिए भोजन को पचाने में, रक्त को तरल बनाए रखने में, शरीर के दूषित पदार्थ जैसे मल है, मूत्र आदि को बाहर निकालने में जल के बिना जीवन संभव नहीं है। पेयजल स्वच्छ, निर्मल, पारदर्शी, गंध रहित, कीटाणु व जीवाणु रहित जल होना चाहिए। जल केवल पीने के लिए नहीं वरन सिंचाई, विद्युत उत्पादन, मत्स्य पालन, परिवहन, उद्योग आदि कार्यों में काम में आता है। देखिए, भोजन के बिना हम कुछ दिनों तक जीवित रह सकते हैं, परंतु पानी के बिना जीवन संभव नहीं है। पानी की एक एक बूंद का सही उपयोग करना चाहिए। हमें अपने जीवन में उपयोगी जल को बर्बाद और प्रदूषित नहीं करना चाहिए। घर घर जाकर लोगों को जल बचाओ और उसे प्रदूषित होने से बचाने के लिए जागरूक करना चाहिए। जल है तो कल है। नल का उपयोग करने के बाद उसको टोटी, उसकी टोटी को कसकर बंद कर देना चाहिए। दैनिक कार्यों में जल के समुचित उपयोग के लिए गिलास या मग को उपयोग करना चाहिए। बारिश के पानी को इकट्ठा करके शौच, कपड़े धोने, बगीचे में पानी देने, नहाने के लिए प्रयोग करना चाहिए। घर के साथ सार्वजनिक नलों आदि पर ध्यान देना चाहिए। यदि उसमें पानी बह रहा हो तो उसे बंद कर देना चाहिए। बूंद, देखिए, आओ सोचिए, बूंद बूंद टपकते नल के नीचे एक बर्तन रखिए और देखिए कितने समय में बर्तन भर गया है। बर्तन में एकत्रित जल को नापिए और जल का आयतन कितना है। फिर ये एक प्रैक्टिकल करने को बोल रहे हैं कि मान लीजिए एक दिन में दो लीटर पानी गिरा है तो चार दिन में कितने लीटर पानी व्यर्थ जाएगा। फिर ये बोल रहे हैं एक लीटर एक लीटर बोतल बंद पानी की कीमत बीस रुपये है तो इस गति से टपकते नल से चार दिन में कितने रुपए का पानी व्यर्थ जाएगा। जल प्रदूषण दूर करने के उपाय तो भारत में नदियों, झीलों, तालाबों में उपलब्ध जल का लगभग सत्तर प्रतिशत भाग प्रदूषित हो चुका है। भारत में नदियों, झीलों, तालाबों में उपलब्ध जल का लगभग सत्तर प्रतिशत भाग क्या हो चुका है? प्रदूषित हो चुका है। आओ जानें कि जल को प्रदूषित होने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए। तो पीने व खाने बनाना, पीने तथा खाना बनाने वाला पानी साफ बर्तन में ढक के रखें। बर्तन से पानी निकालने के लिए हैंडल लगे स्वच्छ बर्तन का प्रयोग करें। मल विसर्जन के लिए शौचालय का प्रयोग करें। मृत पशुओं को आबादी से दूर गड्ढे में डाल के मिट्टी से ढक दें। कपड़ों की धुलाई, स्नान, बर्तन की सफाई कार्य नदी, तालाब, हैंडपंप एवं कुएँ से दूर करें। अपने पशुओं को नदी, नहर व तालाब में ना नहलाएं। कुएँ, हैंडपंप के आसपास गंदा जल इकट्ठा ना होने दें। इसकी निकासी के लिए पक्का चबूतरा, नाली ग्राम प्रधान से कहकर बनवाएं।
और ये इम्पोर्टेंट है कि विश्व जल दिवस आपका 22 मार्च को मनाया जाता है, जिसका मुख्य उद्देश्य जल संरक्षण होता है और उसकी स्वच्छता के प्रति लोगों को जागरूक करना है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। और ये आपका टीजीटी में भी क्वेश्चन पूछा गया है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? जल संरक्षण व उसकी स्वच्छता के प्रति लोगों को जागरूक करना। फिर नेक्स्ट है मानव शरीर का भार का लगभग सत्तर प्रतिशत, मानव शरीर के भार का सत्तर प्रतिशत तथा पेड़ पौधों के भार का अस्सी प्रतिशत भाग पानी होता है। प्रत्येक जल का प्रत्येक अणु हाइड्रोजन के दो तथा ऑक्सीजन के एक परमाणु के मिलने से बनता है। जल का रासायनिक सूत्र एच टू ओ है। तो ये था प्रदूषण चैप्टर जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी थी। यहाँ से अगर क्वेश्चन बनेगा तो देखो बच्चों यहीं से बनेगा, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। जल का रासायनिक संकेत क्या है? एच टू ओ। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को, जिसका उद्देश्य क्या होता है? जल संरक्षण, उसकी स्वच्छता के प्रति लोगों को जागरूक करना। मानव शरीर के भार का सत्तर प्रतिशत तथा पेड़ पौधों के भार का अति अस्सी प्रतिशत भाग पानी होता है। और जल का प्रत्येक अणु हाइड्रोजन के दो और ऑक्सीजन के एक परमाणु के मिलने से बनता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पेपर में यहाँ से पूछ लिए जाएँगे, यहाँ से इतना नहीं पूछा जाएगा। इसमें भी कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, पूरा मैंने इसलिए दिखा दिया कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछे तो आप गलत करके मत आना। प्रदूषण के प्रकार पूछता है तो जल प्रदूषण, ध्वनि, वायु और मृदा प्रदूषण। प्रदूषण आपका चैप्टर भी है सिलेबस में टीजीटी के, तो यही है। इसी के साथ ये आपका जो चैप्टर है जल, ये फिनिश हो जाता है। और मिलते हैं कल छः बजे नेक्स्ट क्लास के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, साथ ही अभी इतना पढ़ो। और साथ ही मैं आपके लिए होम मैनेजमेंट की जो क्लासेस हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टार्ट करने जा रही हूँ, सब प्लेलिस्ट बना दूँगी टीजीटी एग्ज़ाम 2023 करके, उसमें ये सब नया मटेरियल पढ़ता जाएगा, प्लेलिस्ट 2023 करके बनता जाएगा, चैप्टर वाइज सिलेबस वाइज होता रहेगा। अभी शाम को छः बजे हो रहा है और एक क्लास दिन में और ले लूँगी तो आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो जितना पढ़ाया जा रहा है इसको एक कॉपी में नोट करते जाओ, क्लास सिक्स टू एट तक जितने भी आपके नोट्स हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है सब लिखते जाओ। कहीं से भी अगर पेपर में पूछ लिया जाए ना, गलत करके नहीं आना है। अगर और, और कुछ क्वेश्चन है, कुछ पढ़ना चाहते हो नया टॉपिक, तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना। तैयारी करते रहो। मैं बार बार कह रही हूँ, दिसंबर जनवरी फरवरी के बीच में पेपर देखने को आपको मिल सकता है, इसलिए अपनी तैयारी में कोई ढील मत डालो। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। चैप्टर फिफ्थ प्रदूषण फिनिश होता है। धन्यवाद।